वर्ष 2023 कई अनुभवों के साथ में विदा हो रहा है, जिसमें मीन राशि के महानुभावों ने साढ़े साती का प्रथम प्रवास क्रम भोगने की शुरुआत भी की। जिस रफ्तार के साथ में आप चल रहे थे, वहां जैसे ही कुछ परेशानियां निकल कर आई तो शुरुआत में समझ में नहीं आया कि हो क्या रहा है, परंतु जैसे जैसे वो समय आगे बीता ये स्पष्ट होने लगा कि साढ़े साती के प्रथम प्रवास क्रम की दस्तक संघर्षों के साथ में है। वर्ष 2024 अपनी अनंत संभावनाओं के साथ है और मीन राशि के महानुभावों के लिए ये संभावनाएं कर्म के साथ जुड़कर किस ओर इशारा कर रही है, इसका समग्र चर्चा वृतांत लेकर हम आप सभी के समक्ष यहाँ उपस्थित हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं में आप ये पाएंगे कि शनिदेव की स्थितियां द्वादश भाव में है। इसी वजह से बृहस्पति प्रधान राशि के महानुभावों को साढ़े साती का प्रथम प्रवास क्रम चल रहा है। राहु मीन राशि स्थान में ही, इसी वजह से जो कंफ्यूजन्स के अप्रोच है वो कंटिन्यूअस मेजर्स में है। तो वहीं देव गुरु बृहस्पति अपने ही कारक भाव में धन, वाणी और परिवार भाव के साथ में, यानी द्वितीय भावस्थ क्रम, जो कि एक तरह से भाव स्वतंत्र भी कहा जा सकता है, भाव पणफर की स्थितियां हैं, वहाँ 1 मई तक यानी 2024 के शुरुआती 4 महीनों तक देवगुरु बृहस्पति द्वितीय भावस्थ, उसके बाद पराक्रम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। तो ऐसी अवस्थाओं के साथ में व्यक्तित्व क्या कह रहा है, व्यक्ति के भीतर का आत्मविश्वास कौन से संवेदनाओं को लेकर आ रहा है, वहीं से चर्चा की शुरुआत। इस पूरे ही वर्ष कंफ्यूजन से बचकर चलने की ज़रूरत है। निर्णय में हाँ है तो हाँ है, और यदि रुकना है तो फिर रुक जाना है। ये स्पष्टता तार्किक तौर के ऊपर खुद के साथ में बनाकर रखिएगा। एक जॉब में चल रहे हैं और वहाँ संघर्ष है, उस स्तर के संघर्ष नहीं है जिसको मैनेज नहीं किया जा सकता, और व्यक्ति ये सोचने लगता है कि इसे भी हम सहन नहीं करेंगे, आगे बढ़ेंगे। ल्यूक्रेटिव ऑफर आता है, जो ऑर्गेनाइजेशन इतने स्टेबलाइज नहीं है उस तरफ व्यक्ति जाने की शुरुआत कर देता है और ख़ुद को घेरता चला जाता है। बिजनेस एक पॉइंट ऑफ व्यू के साथ में बेटर अप्रोच में है, परंतु व्यक्ति को लगने लगता है कि यहाँ सैचुरेशन है, किसी मित्र के साथ में मिलते हैं और किसी और क्षेत्र की तरफ जाते हैं, उस क्षेत्र का अनुभव ही नहीं, वहाँ अभी तक अपनी पूरी रीडिंग को एस्टेब्लिश किया ही नहीं, और व्यक्ति उस ओर जाने का प्रयत्न करने लगता है। वो भी कन्फ्यूजन्स के मेजर हैं, उनसे बचिएगा। लिक्विडिटी रेज हुई है किसी एसेट की वजह से, कोई एरियर वगैरह आपकी जॉब के साथ में निकल कर आया, इंसेंटिव निकल कर आया और लगने लगा कि इसे इस क्षेत्र विशेष के साथ में निवेश कर दिया जाए और अच्छे रिटर्न्स की पोजीशन रहेगी। ऐसे सारी ही गफलतों से इस वर्ष खुद को आप संभाल कर रखिएगा। ये बात ज़रूर है कि प्रथम भाव के अधिपति देवगुरु बृहस्पति पहले धन भाव और उसके बाद पराक्रम भाव में रहेंगे। इसी वजह से गाहे बगाहे निर्णायक मौकों के ऊपर आपका जो आत्मविश्वास है वो अपने आप संभलने की स्थितियों के साथ में आता रहेगा। और वहीं जो संवेदनशील निर्णय होते हैं, जब भी व्यक्ति अपने परिवार के बारे में सोचता है, अपने आसपास की स्थितियों के बारे में सोचता है, अपने कलीग्स के बारे में भी एक विचारशीलता रखता है और उसके बाद में निर्णय लेता है, तो उसे सारगर्भित निर्णय की अवस्थाओं के स्वरूप में देखा जाता है। ये अवस्था आपके सामने यहाँ पर है। हालांकि उन कंफ्यूजन से दूर हटकर, भीतर के भ्रम मिश्रित भय से दूर हटकर जब आप अपने मन को देखेंगे तो ये पाएंगे कि वहाँ की निर्मलता मौजूद है। जो तथाकथित तौर के ऊपर लोगों के द्वारा परोसे जा रहे स्वार्थ होते हैं, वो भ्रम भी लेकर आते हैं, वो भय भी लेकर आते हैं, परंतु जैसे ही व्यक्ति उससे हटता है तो वो मन के भीतर की निश्चल निर्मलता को प्राप्त करता चला जाता है। शिव उपासना एवं गणपति आराधना, इस क्रम को अपने साथ में आप प्रस्फुटित करके ज़रूर रखिएगा। जॉब चेंज की तरफ जाना है या बिजनेस में भले ही कोई नए इनिशिएटिव्स लेने हैं, ये वर्ष का पूरा ही सिरा आपके लिए धैर्य की मांग करेगा। आप हाथों हाथ सफलता, आकस्मिक धन लाभ जैसी कोई भी मानसिक भ्रम की अवस्थाओं से स्वयं को पूर्णतया मुक्त रखने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। द्वितीय भाव, अब यहाँ एक विलक्षण स्थिति है। देवगुरु बृहस्पति एवं मंगल यहाँ वर्ष की शुरुआती क्रम में ही परिवर्तन की संयोगात्मक स्थितियों के साथ में रहने वाले होंगे, जहाँ देवगुरु बृहस्पति मंगल राशि स्थान में, तो वहीं मंगल गुरु राशि स्थान में। इसी वजह से नवम पंचम के संयोग के साथ में नवम पंचम का परिवर्तन भी है। देवगुरु बृहस्पति इस परिवर्तन के साथ में शुमार होते हुए पुनः नौवीं दृष्टि से अपने ही मूल त्रिकोण को, जहां सूर्य मंगल गतिमान रहेंगे, उस अवस्था के साथ में रहेंगे। एक बात और आपके सामने साझा कर दें कि ये जो चार्टिंग आप देख रहे हैं ये 1 जनवरी 2024 के सूर्योदय काल के आधार की है। तो इसी वजह से जो धनागमन है वो यहाँ आपके लिए शुरुआत से ही निरंतरता को प्रस्फुटित कर रहा है। हालांकि बहुत मेजर लेवल की इंक्रीमेंटल ग्रोथ नहीं है, परंतु जिस लेवल के ऊपर पोजीशंस चलनी चाहिए, जहाँ से खर्चे निकलते हैं और व्यक्ति अपने लिए कुछ नए इनिशिएटिव्स की एक फ्रेम को देखने की कोशिश करता है, वो पोजीशन कंसोलिडेशन में आपके साथ है। वाणी यहाँ तर्क से मुक्त रहे, भावनाओं से युक्त रहे। तर्क उस समय ही रखे जाएं जहाँ उसकी आवश्यकता हो। हम कई बार तर्क की स्थितियों में शुमार होते हुए कुतर्क की ओर चले जाते हैं, उससे आप संभलिएगा इस वर्ष। हालांकि यह एक महत्वपूर्ण बात है कि पैतृक संपत्ति संबंधी कोई भी विवाद लंबे समय से चल रहा था, पारिवारिक जनों के साथ में कोई व्यापार चल रहा था जिसमें अब सेग्रीगेशन की अप्रोच निकल कर आनी है, उस लिहाजा ये समय आपके लिए अत्यंत बेहतर कहा जाएगा।
वहीं पर जो कार्य वर्ष 2022 में 2023 में पूरी ही शिद्दत के साथ में किए गए थे, अधूरे छोड़ दिए गए क्योंकि सफलता नहीं मिल पाई, यहाँ स्वयं को बारंबार यही कहिएगा कि सफलता सारगर्भित तौर के ऊपर आसपास निहित है। पुनः उन प्रयत्नों के साथ में अपने यत्नों को जोड़ना और एक बार वर्ष 2024 की शुरुआत में उसमें भी 1 जनवरी से 7 फरवरी तक पुनश्चः प्रयास की आभा को अपने लिए देखना, ये बहुत महत्वपूर्ण अवस्था कही जाएगी। और वहीं अटके हुए रुपए पैसे में निरंतर यदि आप 1 जनवरी से 1 मई 2024 तक प्रयासशील रहते हैं तो वहाँ से आर्थिक तौर पर बेहतरी पुनः प्राप्त कर सकते हैं। वहीं पराक्रम भाव, ये महत्वपूर्ण अवस्था है। आप देखिएगा कि जो शुक्र की स्थितियां हैं वो पुनः पराक्रम भावस्थ क्रम को शुरुआत से ही देखने वाली होगी और वहीं पर देवगुरु बृहस्पति 1 मई के बाद से पराक्रम भाव में ही रहेंगे। कॉरपोरेट कल्चर के साथ में जो कई बार व्यक्ति अपने लिए प्रमोशन की एक्सपेक्टेशन करता है, शुरुआत के 4 महीनों के साथ में तो व्यवस्था नहीं, परंतु 1 मई से लेकर जो समय अंतराल आपके लिए अगस्त और सितंबर तक का चलेगा वो अत्यधिक महत्वपूर्ण कहा जाएगा। आपके लिए आगे की जो अवस्थाएं हैं वो एक अटमोस्ट पॉजिटिव नोट को भी एस्टेब्लिश करती चली जाती है। हम यहाँ निवेदन करना चाहेंगे आपसे कि जो भी निर्णय आप स्वयं के लिए यहाँ लंबे अंतराल के लिए ले रहे हैं उसमें कहीं पर भी रुकावटों एवं बाधाओं को अपने साथ में आप देखने वाले बिल्कुल भी नहीं रहें। अपनी तीव्रगामी ताकत के साथ में इस समय अंतराल को यहाँ लेकर चला जा सकता है। कुल जमाजोड़ शुरुआती 4 महीने स्लगिश बेसिस के ऊपर हैं, उसके बाद में प्रमोशन आदि की एक्सपेक्टेशंस रहेंगी। चेंज के साथ में कोई भी डेजिग्नेशन के गेन को आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो उसमें स्पष्टता रखें कि हम ल्यूक्रेटिव ऑफर को एक्सेप्ट नहीं करें, भले ही हम यहाँ कम वेतनमान में हैं, किसी और यहाँ पर डेजिग्नेशन की पोजीशन में नहीं है, परंतु जीवन चल रहा है, यहाँ लोगों की स्वीकारोक्ति बनी हुई है, कोई ऐसा जोखिम नहीं है कि आज नौकरी रहेगी या फिर कल की स्थितियाँ सामने कुछ नया लेकर आएगी। जब उस अवस्था से मुक्त हों तो व्यक्ति को कई बार साढ़े साती के प्रथम प्रवास क्रम में रिस्क कैलकुलेटिव होना चाहिए। क्या है देख लेंगे। ये जो अस्पष्टता है खुद को एक तरह से प्रोक्रेस्टिनेशन के साथ में लेकर चलने की है, खुद को आज के संघर्ष से दूर करने की है। इस एक वाक्य से स्वयं को आप नौकरी पेशा जीवन में दूर रखें। यात्राएं यहाँ साथ में है, धार्मिक प्रयोजन यहाँ निरंतर गतिमान है। जो भाइयों और मित्रों का सहयोग लंबे समय से आपके लिए सारगर्भित तौर पर सामने निहित नहीं था वो साथ है, परंतु उनके साथ कोई भी कामकाज की शुरुआत करने से आप संभलिएगा। शुरुआती 4 महीनों में तो हम निवेदन करेंगे कि कोई भी ऐसी जल्दबाजी रखने वाले आप नहीं रहें।
इस यात्रा को बढ़ाते हैं चतुर्थ भाव की ओर। देखिए, मीन राशि के महानुभावों के लिए ये जो चतुर्थेश का आधार है, स्पष्ट तौर पर बाधकेश की स्थितियों को भी लेकर आता है। इस वजह से स्पष्टता ये है कि जब भी नवम के साथ में बुध जुड़े हुए हों, ये अवस्था योग कारक है, परंतु छह आठ का संबंध है। शुरुआती तौर के ऊपर भूमि संबंधित निर्णय में काफ़ी हद तक आप यहाँ धैर्यवान होकर चलिएगा। भले ही मंगल की दृष्टि यहाँ मिथुन राशि स्थान पर रहे, भूमि सुत की दृष्टि यहाँ भूमि भाव पर रहे, परंतु जल्दबाजी ठीक नहीं है। कमीशन संबंधी कामकाज जो भूमि संबंधित स्थितियों से इतर हो, वो आपके लिए बेहतरी लेकर आ रहे हैं। एग्रीकल्चर संबंधी कार्य में शुरुआत की जा सकती है, परंतु जहाँ रियल एस्टेट नामक शब्द आ जाता है, आप अपने प्रोसेस को स्लगिश करके रखिएगा, वहाँ से आपके कामकाज भी चलते हैं। तो स्पष्ट रूपेण जो आपके लिए फरवरी, मार्च और अप्रैल का समय रहेगा, उसे आप कुछ हद तक तीव्रगामिता के साथ में देख सकते हैं। ये एक बात। दूसरे क्रम के साथ में स्पष्टता ये भी कि माता के स्वास्थ्य को लेकर कुछ सिरे की चिंताएं यहाँ पंद्रह जनवरी 2024 तक रह सकती है। वहाँ तक खुद को संभालने का पूरा पूरा प्रयत्न आप करते चले जाएं। वहीं पर सर्विस इंडस्ट्री संबंधी वर्किंग अप्रोच में जिस डिसिप्लिन की आपको रिक्वायरमेंट थी, आईटी फील्ड के साथ में आपका जुड़ाव है, आपने कोई नया इनिशिएटिव लिया है, उस इनिशिएटिव के साथ में बिना रुपए पैसे के कुछ चेंजेस करने हैं, तो उन चेंजेस के साथ में बहुत ज़्यादा विचारशील होने की आवश्यकताएं नहीं है। अपनी तीव्रगामिता को उजागर करते हुए आप निरंतर गतिमान होते चले जाइएगा। कुल जमा जोड़ भूमि संबंधित निर्णय में शुरुआती तौर पर जितना आप स्लगिश रहेंगे उतने बेटरमेंट यहाँ आपके लिए एस्टेब्लिश हैं। बढ़ते हैं पंचम भाव की ओर। अब यहाँ जो स्टॉक मार्केट से संबंधित वर्किंग अप्रोच है, देखिए राहु की जब भी दृष्टि पंचम भावस्थ क्रम पर होती है, चंद्रमा राशि स्थान पर होती है, बृहस्पति जहाँ उच्चस्थ अवस्थाओं को प्राप्त करते हैं वहाँ होती है, तो व्यक्ति अपनी जानकारियों को, अपने अनुभव को पूरे तरीके से अपने कामकाज में नहीं रख पाता, कंफ्यूजन्स हावी होते हैं और वहीं से व्यक्ति गफलत पाल लेता है। आपको किसी भी तरीके के इन्वेस्टमेंट की ओर जाने की पोजीशंस को कंसोलिडेट करना है, यहाँ बहुत ज़्यादा धैर्यवान होकर चलिएगा। राहु शुरुआती तौर पर आकस्मिक धन लाभ देकर व्यक्ति को उलझाने का कार्य करते हैं और वहीं व्यक्ति को लगने लगता है, ओवर कॉन्फिडेंस आता है कि हमारी थ्योरी बिल्कुल ठीक है, लोग ऐसे ही जूझ रहे हैं, हम जो करने की तरफ जाएंगे वो शानदार है। इस गफलत से आप पूर्णतया मुक्त रहकर चलने का प्रयत्न करें। यहाँ संतान पक्ष के साथ में भी वैचारिक गतिरोध से बचिएगा और जब मंगल का प्रभाव अपने उच्च राशि स्थान के साथ में फरवरी मार्च की स्थितियों के साथ में रहने वाला होगा, तब तो और अधिक संभलने की आवश्यकता होगी, क्योंकि मंगल भले ही उच्चत्व को प्राप्त करें परंतु अपने नीचस्थ राशि स्थान को देखने वाले होंगे। उस अवस्था से संभलना अतीव आवश्यक। वहीं पर आप मेडिकल संबंधी फील्ड स्पेसिफिक के साथ में एजुकेशन की तरफ जाना चाहते हैं, आप यहाँ टेक्निकल फील्ड के साथ में एक्सपर्टीज़ को और ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं, वहाँ पर आपके लिए पोजीशन बेहतर कही जा सकती है। जो महिलाएं संतान सुख की ओर अग्रसर हैं उनके लिए जो ये पूरा ही समय पंद्रह जनवरी से तेरह फरवरी तक का रहेगा, आप यहाँ यात्राओं आदि में काफ़ी हद तक सावधानी बरतिएगा। सिक्स्थ हाउस, यहाँ की जो अप्रोच है स्पष्ट रूपेण देवगुरु बृहस्पति एवं शनिदेव का जो दृष्टि संबंध का क्रम है वो यहाँ पर षष्ठ भावस्थ स्तर के साथ में जुड़ा हुआ है। ये कहा जा सकता है कि जो स्टमक और नीज को रिलेट करती हुई प्रॉब्लम होती है उससे आप संभलें, वसा से संबंधित रोगों से परेशानियां न बढ़ने पाए। और वहीं जो कई बार शारीरिक अवस्थाओं में थुलथुलापन बढ़ता है, यानी कि वजन की वृद्धि आकस्मिक तौर पर जो निकल कर आती है उससे संभलने की आवश्यकता। वहीं पर आप यहाँ फाइनेंशियल बर्डन को अपने साथ में बढ़ाने से बचिएगा। प्रेशर आ रहा है, रास्ता एक ही है कि लोन की तरफ चले जाओ, कहीं से और व्यवस्था कर लो। वहाँ ठंडे दिमाग से हम ये सोचें कि क्या इसकी आवश्यकता है या अभी धैर्य के अनुशीलन के साथ में खुद को अग्रगामी करने की आवश्यकता है। ये दो मूल मंत्र के प्रभाव अपने साथ में आप यहाँ गणितीय स्तर के साथ में लेकर ज़रूर चलते चले जाइएगा। स्पष्टता इस बात की भी अपने साथ में आप रखने वाले रहें कि यहाँ जो शत्रु पक्ष है वो परेशान करने वाला नहीं है। साढ़े साती के प्रथम प्रवास क्रम में विशेषता ये है कि संघर्ष ज़रूर है, परंतु उस संघर्ष के चेहरे के साथ में शत्रुवत आधार आपके समक्ष स्पष्ट तौर पर नहीं है। ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन आपके लिए यहाँ एस्टेब्लिश होता हुआ नज़र आता है। सप्तम की चर्चा करते हैं तो यहाँ आप मुख्य रूपेण ये पाएंगे कि केतु गृहस्थ पक्ष के साथ में जल्दबाजी दे सकते हैं। थोड़ी सी कहा सुनी हुई, लगने लगा कि अब तो जीवन के कोई रास्ते यहाँ से बचे ही नहीं है। वहीं पर जो भी कामकाज कमीशन संबंधी अप्रोच के साथ में हो, पुनश्चः निवेदन कि बुध की स्थितियों को देखते हुए वहाँ बेटरमेंट है। बिजनेस के प्रोस्पेक्ट में जल्दबाजी में यह निर्णय लेना ठीक नहीं है। आपसे बारंबार निवेदन करेंगे कि जो निर्णय आकस्मिक तौर पर आ रहा है उसको डिकोड कीजिएगा, स्लो मोशन में उस अप्रोच को अपने साथ में स्टेब्लिश कीजिएगा और वहीं से जर्नी आपके लिए इवॉल्व होती चली जाएगी। हालांकि यहाँ बिजनेस पार्टनरशिप में जो अटैचमेंट और डिटैचमेंट का प्रोसेस होता है वो भी बहुत तीव्रता से निकल कर आता है। केतु हैं, कोई व्यक्ति आया और लगने लगा कि इसके साथ में जुड़कर तो न जाने क्या से क्या किया जा सकता है, और वहीं पर व्यक्ति दूसरे सिरे के साथ में देखता है वर्षों की पार्टनरशिप में कि क्या हासिल हुआ, मेहनत सारी हमारी है, पूंजी हमारी है, अगला व्यक्ति आनंद ले रहा है, और वहीं से व्यक्ति किसी और थ्योरी में फंसता चला जाता है। तो ये जो आकस्मिक आसक्ति एवं विरक्ति है, जो कई बार तो बिल्कुल प्लस दिखाती है और कई बार माइनस इतना दिखा देती है कि कुछ बचता ही नहीं है, इस एक प्रपोर्शन से खुद को आप स्टेबलाइज कीजिएगा। एट्थ हाउस के ये डिस्कशन की तरफ जाते हैं तो देवगुरु बृहस्पति की स्थितियां मुख्य रूपेण जो अष्टम भावस्थ क्रम के साथ में यहाँ पर दृष्टि संबंध को रखने वाली होगी। ये स्थापित क्रम के साथ में सामने आता चला जाता है कि आपको यहाँ रिसर्च संबंधी कामकाज के साथ में स्लगिश रहकर चलने की ज़रूरत है। विदेश संबंधी कार्यों में ठहराव के साथ में आप उद्वत होते चले जाएंगे, क्योंकि द्वादशेश द्वादश भावस्थ क्रम के साथ में यहाँ स्वग्रही स्थितियों में है। तो इसी वजह से भले ही यहाँ स्लगिश प्रोसेस हो आपके लिए विदेश संबंधी कार्यों का, परंतु वहाँ आगे बढ़ने की गुंजाइशें आपके समक्ष रहने वाली होंगी। हिडन प्रॉब्लम्स पर एक तरह से स्क्वीज्ड अप अप्रोच देवगुरु बृहस्पति ने रखी हुई है। नवम भाव की चर्चा करें तो आध्यात्म के सरोकार उस तीव्रगामिता के साथ में आपके लिए नहीं है। फैसिनेशन डिटर्मिनेशन के ऊपर हावी है, वहीं ल्यूक्रेटिव प्रोसेस हावी है। भाग्य का सहयोग नहीं है, परंतु फिर भी व्यक्ति विशेष ये सोचता है कि कहीं ना कहीं तो किस्मत सहयोग देगी, निर्णय लेते हैं। इस एक अवस्था से स्वयं को बारंबार संभालने की आवश्यकता है, परंतु इसी के साथ में मेडिकल संबंधी फील्ड में आप किसी भी रुकावट एवं बाधा को अपने साथ में यहाँ देखने वाले नहीं होंगे। ये तीव्रगामिता आपके लिए, आप IT field के साथ में रिस्क के प्रपोर्शन को इन्वॉल्व करके खुद को किसी और सिचुएशन में इवॉल्व करना चाहते हैं, वहां ये समय संग्रहित हस्ताक्षर आपके समक्ष रख रहा है। वहीं दशम भाव की चर्चा करें, जो महानुभाव एडमिनिस्ट्रेशन के साथ में है, ह्यूमन रिसोर्सेस के साथ में है, जो महानुभाव वर्दीधारी नौकरी के साथ में चलने वाले होते हैं, जिन महानुभावों को अनुशासन पर शासन स्थापित करते हुए मन के कोने की व्यग्रताओं को शांत करते हुए जीवन को लगातार आगे बढ़ाना होता है, इच्छा शक्ति प्रबलतम वो क्रम जहां से व्यक्ति अपने कर्म के मर्म को समझता हुआ आगे बढ़ता है। दशम भाव इति उत्तरोत्तर बलि केंद्र, दशम भाव इति इच्छा शक्ति। वर्ष 2024 विक्रम संवत्सर 2080-81 के बेहद शानदार प्रभाव के साथ में कहा जा सकता है कि शुरुआत पूरी ऊर्जा के बीजारोपण के साथ में हो रही है, जहां से निरंतर गतिमान होने की आपके लिए काबिज आवश्यकताएं रहने वाली होंगी, परंतु पिता के साथ संबंधों से आप संभल कर चलिएगा। वहीं इंस्टेंट एनर्जी किसी भी वर्किंग पेस के साथ में निकल कर आई, फिर धीमेपन के शिकार होते चले गए। इन अवस्थाओं से संभालना खुद को आवश्यक। लाभ भाव की चर्चा करते हैं तो जब यहाँ पर मकर राशि स्थान के साथ में सूर्यदेव का प्रभाव निकल कर आएगा, फरवरी मार्च के साथ में मंगल भी अपने प्रभावी क्रम के साथ में होंगे, उसी अवस्था विशेष के साथ में ये स्पष्ट किया जा सकता है कि आपके लिए अंतिम उपचय की ये यात्रा भले ही पुण्य फलों का उदय नहीं हो, बेहतरी के सरोकार के साथ में निरंतर तौर पर गतिमान रहेगी। लाभेश यहाँ व्यय भाव में है, खर्चों की निरंतरता साथ में है। जब व्यक्ति अपने एक्सपेंसेस को कंट्रोल नहीं कर पाता तो उसे ये समझना चाहिए कि आज भले ही इन खर्चों की तीव्रगामिता साथ में हो, परंतु आगामी क्रम क्या कह रहा है, ये स्पष्टता अपने साथ में ज़रूर आप बनाकर रखिएगा। द्वादश भाव की यदि हम चर्चा करते हैं तो यहाँ शनिदेव की स्थितियाँ कहीं न कहीं सोच का भी बहुत अधिक व्यय करवाती है। कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात से जितना आप स्वयं को संभाल कर चलेंगे उतनी ही जीवन के भीतर बेहतरी की आधारशिला को आप अपने लिए प्रस्फुटित करते चले जाएंगे। ये विश्वस्त क्रम अपने साथ में आप ज़रूर बनाकर रखें। तो ये था मीन राशि के महानुभावों के लिए वर्ष 2024 के varshik rashifal का पूरा ही चर्चा वृतांत आपके समक्ष रखने का एक किंचित प्रयास। हम इसी तरह से उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। आप सभी को वर्ष 2024 की अनंत कोटि शुभकामनाएं। जब एक वर्ष अस्ताचल की तरफ हो और दूसरा वर्ष नवीन सूर्योदय की आभा को बिखेर रहा हो तो व्यक्ति अभ्युदय, अरुणोदय और सूर्योदय के साथ में चलता हुआ प्रखर ऊर्जा के साथ में अपने जीवन की दीप्त चेतना को देखने वाला रहे। इन्हीं शब्दों के साथ में वाणी को हम विराम देते हैं। कोटिशः आभार एवं धन्यवाद।